नमस्कार दोस्तों, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम जनवरी थर्ड वीक के best top current affairs question with point to point section complete करेंगे। आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि इससे पहले फर्स्ट और सेकंड वीक के जो वीडियो है वो अपलोड हो चुकी है, आप लोग जाकर उसे देख सकते हैं। ओके, चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर फटाफट। पहला क्वेश्चन है हमारा, भारत ने वर्ष 2025 तक गैसोलीन के साथ कितने प्रतिशत एथेनॉल सम्मिश्रण प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है? तो राइट आंसर होगा 20 प्रतिशत। ये आपको याद रखना है, गैसोलीन के साथ कितने प्रतिशत एथेनॉल मिलाया जाएगा? 20 प्रतिशत। कब तक? 2025 तक। याद रखिएगा। इसके साथ ही चुकंदर, गन्ना, मक्का जैसी फसलें जो हैं इनसे एथेनॉल निर्माण को सरकार ने अनुमति दे दी है केंद्रीय कैबिनेट के द्वारा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। हाल ही में चर्चा में रहा सुलावेसी द्वीप निम्न में से किस देश में स्थित है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा आंसर सी, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया ये देख रहे हैं आप, पंद्रह हजार से अधिक द्वीपों का एक समूह है। ओके, यहाँ पर जो सुलावेसी द्वीप है यहाँ पर आया था 6.2 तीव्रता का भूकंप, और इसी भूकंप के आने से यहाँ पर जान माल की बड़े स्तर पर हानि हुई है, और इसीलिए चर्चा में था न्यूज़पेपर में सुलावेसी द्वीप। तो ये आप याद रखेंगे। इंडोनेशिया की राजधानी बन क्या है? बोर्नियो आइलैंड पर थी, और ये बोर्नियो आइलैंड से अब ये कहाँ आ गई है? ईस्ट कालीमंतन। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं जोको विडोडो। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में जारी नीति आयोग द्वारा इनोवेशन इंडेक्स 2020 का कौन सा संस्करण जारी किया गया 20 जनवरी 2021 को? तो राइट आंसर होगा दूसरा संस्करण। पहला संस्करण कब आया था? 2019 में आया था। तो ये जो संस्करण आया है, ये जो रिपोर्ट आई है, ये आई है 2020 के आधार पर। तो इसमें तीन पैरामीटर्स या तीन सेक्शन बनाए गए हैं, क्योंकि सभी राज्यों में जनसंख्या और वहाँ पर इकोनॉमी, ओके, और देश राज्यों का आकार सी अलग डिफरेंट डिफरेंट है, तो सभी को एक ही पैरामीटर्स पे मापना गलत हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर तीन श्रेणियां बनाई गई हैं बड़े राज्यों की। तो बड़े राज्यों में टॉप पर आया इनोवेशन इंडेक्स में कर्नाटक, और छोटे राज्यों और स्टेट सिटी में टॉप पर रहा है दिल्ली, और पर्वतीय तथा नॉर्थ ईस्ट राज्यों में टॉप पर रहा है हिमाचल प्रदेश। तो ये आप याद रखेंगे। नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या होता है? NITI Aayog, okay, national institution for transforming India. Okay, कब बनाई है? 2015 में। अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार हैं। और सीईओ कौन है? अमिताभ कांत हैं। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, हाल ही में चीन के जिनपांग बंदरगाह में फंसे हुए भारतीय जहाज का नाम क्या है जिसे जापान से जाने की अनुमति दी गई है? तो राइट आंसर होगा एम बी जगानंद। देखिए भाई क्या मैटर था, जो ये जहाज है एम बी जगानंद, ये चला था ऑस्ट्रेलिया से। तो इसमें क्या था, ये कोयला लेकर चला था, ऑस्ट्रेलिया से कोयला लेकर आना था इसे भारत। ओके, तो यहाँ पर क्या आई प्रॉब्लम, प्रॉब्लम ये आई कि चाइना और ऑस्ट्रेलिया के बीच में चल रहा है व्यापार विवाद, और इसी दृष्टि से चाइना ने क्या करा था, इस जहाज को लगभग दो महीने तक अपने बंदरगाह पर रोके रखा और इसे जाने की अनुमति नहीं दी गई। इसमें लगभग 25 भारतीय थे जिन्हें कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन के हवाले से चाइना ने रोक कर रखा। हालांकि चाइना ने कोई स्पष्ट नहीं बताया कि कितने दिन के लिए इन्हें क्वारंटाइन किया जाएगा। ओके, तो अब जाकर विदेश मंत्रालय के हस्तक्षेप के बाद इन भारतीयों को और इस जहाज को जाने की अनुमति दी गई। कहाँ से? जापान से जाने की अनुमति दी गई है। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, बहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2021 की परेड में हिस्सा लेने वाली देश की पहली महिला फाइटर पायलट निम्न में से कौन है? तो राइट आंसर होगा बिहार की भावना कंठ है। ओके, पहली महिला fighter pilot lieutenant Bhavna Kanth बनेंगी जो गणतंत्र दिवस 2021 की परेड में हिस्सा लेंगी। पहली है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, हाल ही में किस पेमेंट बैंक ने वंचित और बैंक से छूटे हुए वर्गों की वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए, वित्तीय समावेशन शब्द या फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब होता है सभी को, जो निम्न स्तर पर स्थित लोग हैं उन्हें भी क्या करना, बैंकिंग व्यवस्था से जोड़ना। ओके, उनके भी आर्थिक रूप से मजबूत बनाना, बढ़ावा देने के लिए फाइनेंशियल सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम के साथ भागीदारी की है। तो राइट आंसर होगा India post payment bank. India post payment bank और फाइनेंशियल सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम के मध्य ये समझौता हुआ है। India post payment post bank के जो अध्यक्ष सीईओ बने, कौन बने? जय वेंकट रामू बने हैं। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, हाल ही में निम्न में से किस कंपनी ने अक्षय ऊर्जा परियोजनाओं की स्थापना में सहायता प्रदान करने के लिए भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास निगम एजेंसी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो राइट आंसर होगा एनएचपीसी के मध्य नेशनल हाइड्रो पावर कॉरपोरेशन और भारतीय अक्षय ऊर्जा निगम के मध्य ये समझौता हुआ है अगले पाँच सालों के लिए। अगले पाँच सालों में ये दोनों मिलकर क्या करेंगे, ग्रीन जो प्रोजेक्ट बनाएंगे तो उसको किस तरीके से और ज़्यादा ग्रीन बनाया जाए, किस तरीके से नई नई टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाए, इस पर रिसर्च और कार्य करेंगे। तो ये दोनों को ही आपको याद रखना है। हाल ही में भारतीय मौसम विभाग ने 15 जनवरी को अपना 146वां स्थापना दिवस मनाया। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो राइट आंसर होगा 1875 में। ठीक है, कौन है हमारे केंद्रीय पृथ्वी और मौसम विज्ञान मंत्री? तो ये है हर्षवर्धन सिंह। इन्होंने इसकी 146वें स्थापना दिवस को संबोधित किया। ओके, याद रखिएगा भारतीय मौसम वेधशाला सबसे अधिक ऊंचाई पर कहाँ स्थित है? तेईस मीटर की ऊंचाई पर ये स्थित है लद्दाख के लेह में। ओके, लेह में बनाई गई है। नेक्स्ट आपको यहाँ से एक और पॉइंट याद रखना है, मेघदूत एप्लीकेशन। ये मौसम विज्ञान की जो सटीक जानकारी है, मौसम की सटीक जानकारी देने के लिए लॉन्च की गई थी। कौन सी एप्लीकेशन है? मेघदूत एप्लीकेशन। यहाँ से एक और पॉइंट आप याद रखिएगा, हर्षवर्धन जी ने ही इसका इनॉग्रेशन किया था। क्या नाम था? सागर अन्वेषिका। ओके, जो, जो क्या करेगी? हिंद महासागर में खोज करेगी, रिसर्च करेगी। हाल ही में चर्चा में रहा मकर विल्लू एक साक, एक वार्षिक त्यौहार निम्न में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो केरल के सबरीमाला मंदिर में यह त्यौहार मनाया जाता है मकर संक्रांति की ही तरह। जो उत्तर भारत में मकर संक्रांति मनाई जाती है उसी तरीके से मकर विल्लू त्यौहार मनाया जाता है केरल में, कहाँ पर? सबरीमाला मंदिर के पास। ओके, नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कर्नाटक के किस शहर में सीआरपीएफ की रैपिड एक्शन फोर्स की एक नवनिर्मित बटालियन परिसर की आधारशिला रखी है? तो राइट आंसर होगा कर्नाटक के भद्रावती में इस सीआरपीएफ के रैपिड एक्शन फोर्स की आधारशिला रखी गई है। कौन है? अमित शाह। तो ये हमारे केंद्रीय गृह मंत्री। ओके, और सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल कौन है? तो एपी महेश्वरी, एपी महेश्वरी। तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। हाल ही में डॉक्टर वी शांता का निधन हो गया, इनका संबंध निम्न में से किस क्षेत्र से था? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा answer B. Answer B right answer है। ऑन्कोलॉजिस्ट हैं। ऑन्कोलॉजिस्ट कौन होते हैं? तो कैंसर के क्षेत्र में जो नवीन खोज है, मेडिसिन से रिलेटेड जो खोजें की जाती हैं, जो मेडिसिन नई नई मेडिसिन के आविष्कार करते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? कैंसर के क्षेत्र में ऑन्कोलॉजिस्ट कहा जाता है। और इनका हाल ही में निधन हो गया है। ये W H O World Health Organization में हेल्थ एडवाइजरी कमेटी की मेंबर भी रह चुकी थी, तो इन्हें आप याद रखेंगे। ओके, और हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के जो थे उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। गुजरात के पूर्व सीएम माधव सोलंकी का भी निधन हुआ है और पूर्वी गृह मंत्री बूटा सिंह का भी निधन हो चुका है। तो इन सभी को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। हाल ही में निम्न में से किस स्थान पर पहली बार स्नो शू रन का आयोजन किया गया? तो राइट आंसर होगा श्रीनगर। ठीक है, श्रीनगर में पहली बार स्नो शू रन का आयोजन किया गया। इसमें शू पहनकर आपको बर्फीले क्षेत्र में दौड़ना होता है। ठीक है, स्नो शू रन प्रतियोगिता जो वर्ल्ड चैंपियनशिप है ये होगी 2021 में आयोजित। कहाँ पर? अर्जेंटीना में। ओके, तो इसी की तैयारी के रूप में आप इसे देख सकते हैं। और जो आपका उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर वाले, लद्दाख वाले क्षेत्र हैं, यहाँ पर विंटर और वो जो खेल हैं उनको बढ़ावा देने के लिए इस प्रकार की प्रतियोगिताएं आयोजित की जा रही हैं। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। कुफरी में बनाया जा रहा है देश का पहला इंडोर स्की पार्क। ठीक है, इंडोर स्की पार्क, तो ये भी आप ध्यान रखना। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा दावोस एजेंडा 2021 के लिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की थीम क्या है? तो राइट आंसर होगा भरोसे के निर्माण के लिए एक महत्वपूर्ण वर्ष वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की इस वर्ष की थीम है। ये जो वर्चुअली होगी बैठक, ओके, इसमें वर्चुअली सभी देशों के शीर्ष नेता शामिल होंगे। और अगर बात की जाए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की वार्षिक बैठक, जो पचासवीं वार्षिक बैठक होगी, तो इसका आयोजन याद रखिएगा पहली बार एशियाई कंट्रीज में हो रहा है। कहाँ पर? सिंगापुर में। ओके, भूलिएगा मत, ये क्वेश्चन जरूर आपको आने वाला एग्जाम में। अदर जो थीम है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सशक्त विकास के लिए रचनात्मक अर्थव्यवस्था का वर्ष यूएनओ ने घोषित किया है किसे? 2021 को। विज्ञान में महिलाएं 28 फरवरी को मनाया जाता है विज्ञान दिवस, और 2020 के विज्ञान दिवस की थीम है विज्ञान में महिलाएं। फलों और सब्जियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष ये घोषित किया गया है 2021 को, किसके द्वारा? यूएनओ के द्वारा। तो ये एग्जाम में आपको थीम देखने को जरूर मिलेंगी, इसलिए अच्छे से याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में ओपन स्काई संधि से किस देश ने अलग होने की घोषणा कर दी है? तो राइट आंसर होगा रूस। देखिए इससे पहले अलग हुआ था अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप के समय, अब रूस ने भी इससे अलग होने की घोषणा कर दी है। इसमें टोटल मेंबर 34 हैं और इसका उद्देश्य क्या होता है ओपन स्काई संधि का? तो इसका उद्देश्य है मुख्य रूप से कि कोई भी देश जो इसके मेंबर हैं वो अपने अपने देश में इन्होंने किसी भी न्यूक्लियर मिसाइल को डिप्लॉयड स्टेज में तो नहीं रखा है, मतलब तैनात कर कर तो नहीं रखा है, इसकी जाँच कर सकता है कोई भी इसका मेंबर कंट्रीज। तो इसमें दो महत्वपूर्ण देश तो थे ही, रूस और कौन आपका यूएसए, लेकिन इन्होंने भी क्या कर दिया, दोनों ने अपने आप को इससे अलग कर दिया है। ठीक है, देखिए डोनाल्ड ट्रंप ने अपने आप को डब्ल्यू एच ओ से भी अलग कर लिया था, ओपन स्काई ट्रीटी से भी अलग कर लिया था, तो डब्ल्यू और यूनेस्को से भी अपने आप को अलग कर लिया था। तो अब क्या होगा, जो आपके नए बने हैं जो बाइडन, इन्होंने ये घोषणा कर दी है कि डब्ल्यू एच ओ में वापस अमेरिका शामिल होगा। अमेरिका ने कुछ देशों पर, मुस्लिम कंट्रीज थी, उनके नागरिकों के यहाँ पर अमेरिका में एंट्री जो रोक लगाई थी डोनाल्ड ट्रंप ने, इसे भी जो बाइडन ने इसको ख़त्म कर दिया। अब कोई भी जो नागरिक हैं वो आ सकते हैं। इसके साथ ही एक और इम्पॉर्टेंट जो मैक्सिको की सीमा थी वहाँ पर अमेरिका क्या कर रहा था, डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा फेंसिंग का निर्माण किया जा रहा था ताकि अवैध रूप से मैक्सिको के नागरिक अमेरिका में प्रवेश ना कर सके। तो इस पर के इसके फंड पर भी जो बाइडन ने रोक लगा दी है। कौन से क्रम के राष्ट्रपति बने ये अमेरिका के? 46, ओके। और पहली महिला राष्ट्र उपराष्ट्रपति कौन बनी है? कमला हैरिस बनी है। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर, हाल ही में जनजातीय मामलों के मंत्रालय के साथ निम्न में से किस आयोग ने खादी कारीगरों को मजबूत बनाने के लिए समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर करेगा? तो राइट आंसर होगा खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग। इसके अध्यक्ष कौन है? विनय सक्सेना है। ठीक है, तो खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग जो खादी कारीगर हैं उन्हें मजबूत बनाने के लिए जनजातीय मंत्रालय के साथ मिलकर काम करेगा। कौन है जनजातीय कार्य मंत्रालय के मंत्री? तो अर्जुन मुंडा हैं। आपको याद रखना है यहाँ से दो important point. Skoch challenge award जो था ई गवर्नेंस के क्षेत्र में ये मिला है जनजातीय मंत्रालय को लगातार दूसरी बार। ओके, और, और एक और क्षेत्र है पारदर्शिता श्रेणी। पारदर्शिता श्रेणी में ये अवार्ड मिला है स्कॉच, स्कॉच चैलेंजर अवार्ड पंचायती राज्य मंत्रालय को। किसमें? पारदर्शिता श्रेणी में। जो अर्जुन मुंडा है इनका लोकसभा क्षेत्र है झारखंड का खुंटिया। ओके, याद रखिए खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग ये किसके अंतर्गत आता है, किस मंत्रालय के अंतर्गत? तो एम एस एम ई मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और कौन है हमारे एम एस एम ई मंत्रालय के मंत्री? तो केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ही हैं एम एस एम ई मंत्रालय के मंत्री, तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा street theatre and performing arts fellowship का उद्घाटन किया गया है? तो राइट आंसर होगा दिल्ली सरकार। दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया के द्वारा थिएटर और नुक्कड़ नाटकों को बढ़ावा देने के लिए ये फेलोशिप प्रारंभ की गई है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। इससे पहले तमिल अकेडमी तमिल भाषा एवं कल्चर को बढ़ावा देने के लिए दिल्ली सरकार द्वारा स्थापित की जाएगी, ये घोषणा की गई। और इसके साथ ही कोंकणी भाषा अकेडमी भी स्थापित की जाएगी कोंकणी भाषा को बढ़ावा देने के लिए। कोंकणी भाषा किस राज्य में बोली जाती है? तो गोवा में बोली जाती है। और ये संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल जो 22 मान्यता प्राप्त भाषाएं उसमें कोंकणी शामिल है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा कोक बोरोक दिवस किस राज्य में मनाया जाता है? तो कोक बोरोक दिवस मनाया जाता है त्रिपुरा में। ये त्रिपुरा की एक नेटिव लैंग्वेज है जिसको हर साल 15 जनवरी को इसका त्यौहार मनाया जाता है। कहाँ पर? त्रिपुरा में, तो ये आप मत भूलिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस देश ने दुबई के साथ दुबई के शाही लोगों को, जो शाही परिवार के होते हैं, ठीक है, शाह वगैरह लोगों को अपने यहाँ पाए जाने वाले हुबारा बस्टर्ड के शिकार करने के लिए लाइसेंस अनुमति दे दी है? तो राइट आंसर होगा पाकिस्तान। पाकिस्तान ने हुबारा बस्टर्ड के जो लाइसेंसिंग क्या कर सकते हैं, इसका शिकार कर सकते हैं। शाही परिवार के आठ छः सदस्यों को ये लाइसेंस प्रदान किया है। ओके, तो याद रखिएगा हुबारा बस्टर्ड। हाल ही में सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में निम्न में से किसे बनाया गया है? तो राइट आंसर होगा नरेंद्र मोदी को बनाया गया। नरेंद्र मोदी से पहले जो गुजरात के मुख्यमंत्री थे केशु भाई पटेल, उन्हें बनाया गया था इसका क्या, सोमनाथ मंदिर का अध्यक्ष। ओके, अब बनाए गए हैं नरेंद्र मोदी, याद रखिएगा।
नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस 23 जनवरी को अब किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है? तो राइट आंसर होगा पराक्रम दिवस। आज यानी 23 जनवरी को इनके हम मना रहे हैं 125वीं जयंती। ओके, और इसी उपलक्ष्य में जो हावड़ा कालका ट्रेन है उसका नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया और इनका जो जन्म दिवस था 23 जनवरी, इसको अब मनाया जाएगा पराक्रम दिवस के रूप में। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में बिम्स्टेक के महासचिव निम्न में से कौन बन गए हैं? तो भूटान के तेंजिन लेकपाल बन गए हैं BIMSTEC, Bengal Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. Headquarter कहाँ मिलेगा आपको? ढाका में मिलेगा बिम्स्टेक का। ओके, अशोक लवासा ये एडीबी में, एडीबी बैंक में उपाध्यक्ष बने हैं। टी एस त्रिमूर्ति अभी बहुत ज़्यादा चर्चा में हैं, याद रखिएगा ये यूएनओ में भारत के स्थायी प्रतिनिधि हैं और इन्होंने जो देश है जहाँ पर क्या होता है विभिन्न देशों के जो धार्मिक स्थल होते हैं, मंदिर, चर्च, मस्जिद, उनके साथ जो सुरक्षा प्रदान नहीं की जाती उससे जुड़ा हुआ एक प्रस्ताव पारित किया है और ये प्रस्ताव पारित हो चुका है। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। और वी विशाल शर्मा ये बने हैं यूनेस्को में भारत के स्थायी प्रतिनिधि। इस क्वेश्चन से आपको याद रखना है तेंजिंग लेकपाल का नाम कहाँ से है? भूटान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पुर्तगाल में भारत के नए राजदूत किन्हें नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर होगा मनीष चौहान। मनीष चौहान बन गए पुर्तगाल में भारत के नए राजदूत। वीरेंद्र कुमार पॉल ये बने हैं सोमालिया में भारत के नए राजदूत। नितल नारंग ये बनी है पहली महिला सॉफ्टबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया की अध्यक्ष, पहली महिला इसलिए इंपॉर्टेंट है। अलेक्जेंडर एलिस ये बने हैं यूके के भारत में राजदूत, ठीक है, या आप कमीशन इनको बोल सकते हैं उच्चायुक्त। ओके, नेक्स्ट देखते हैं पुर्तगाल को। तो ये रहा मैप में पुर्तगाल। ओके, कैपिटल क्या है इसकी? लिस्बन है। और यहाँ के जो पीएम है, प्रधानमंत्री, वो कौन है? एंटोनी कोस्टा। और यहीं से पुर्तगाल से है यूएनओ में महासचिव कौन? एंटोनियो गुतारेस। एंटोनियो गुतारेस, तो उन्हें भी आप याद रखेंगे। हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा करुणा अभियान 2021 प्रारंभ किया गया है? तो राइट आंसर होगा गुजरात। गुजरात सरकार प्रतिवर्ष मकर संक्रांति के समय ये अभियान चलाती है और इसके तहत जो घायल पक्षी हैं मांझे से उनको क्या करती है, सुरक्षा प्रदान करती है, उनका इलाज करती है। तो अभी तक इसमें पचास हजार से अधिक जो पक्षी हैं उनकी जान बचाई गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, करुणा अभियान गुजरात सरकार। गुजरात सरकार ने ड्रैगन फ्रूट को क्या नाम दिया है? कमलम। ओके, याद रखना। हाल ही में आईसीसी की बोर्ड बैठकों के लिए किसे बीसीसीआई का आधिकारिक प्रतिनिधि चुना गया? तो अमित शाह के बेटे हैं जय शाह, इन्हें चुना गया है। क्या बीसी आईसीसी की बोर्ड बैठकों के लिए बीसीसीआई का आधिकारिक प्रतिनिधि? ओके, याद रखिएगा। सौरभ गांगुली ये कौन है? तो ये बीसीसीआई के थर्टी नाइनवें क्रम के अध्यक्ष बने हैं। आईसीसी के अध्यक्ष कौन बने हैं अभी? तो ग्रेग बार्कले बने हैं। कौन? आईसीसी के अध्यक्ष। और मनु साहनी ये हैं आईसीसी में सीईओ। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन।
हाल ही में वॉर टाइम गैलेंट्री अवार्ड मरणोपरांत मिल रहा है, याद रखिएगा। 2021 निम्न में से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो तमिलनाडु के ये सैनिक थे के पलानी, और इन्हें गलवान घाटी में जो इनके शौर्य था, जो इनकी वीरता थी, उसके लिए इन्हें दिया जा रहा है वॉर टाइम गैलेंट्री अवार्ड। ठीक है, के Palani. Varsha Joshi national dairy board की अध्यक्ष बनी है ये। तरुण कुमार तरुण कुमार बने हैं आपके एन एन सी सी के डायरेक्टर जनरल। सोमा मंडल ये बनी है आपकी क्या, ये बन गई हैं आपकी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की अध्यक्ष, पहली महिला। ओके, ये भी याद रखिएगा। हाल ही में किस एम्स ने लगातार तीसरी बार कायाकल्प पुरस्कार जीता है? तो ये दिया जाता है पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज को इम्प्रूव करने में, कायाकल्प अवार्ड। ओके, याद रखिएगा हमेशा। तो ये दिया गया है तीसरी बार I I M M S Bhubaneswar को। ठीक है, उड़ीसा में है, भुवनेश्वर की कैपिटल उड़ीसा है और एम्स भुवनेश्वर को मिला है तीसरी बार कायाकल्प अवार्ड पब्लिक हेल्थ के इम्प्रूवमेंट के लिए। हाल ही में निम्न में से किसने स्वदेशी रूप से एक माइक्रोकॉप्टर विकसित किया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा जी वाई के रेड्डी। जी वाई के रेड्डी ये सेना के एक अधिकारी हैं और इन्होंने पहला माइक्रोकॉप्टर न्यू बनाया है। इसका उद्देश्य क्या होता है, जो इमारतें होती हैं, घर होती है, वहाँ पर अगर आतंकवादी छुपे हैं तो इस माइक्रोकॉप्टर की सहायता से उन्हें देखा जा सकता है। कोई भी आतंकवादी गतिविधि हो रही है, कोई बॉम्ब ब्लास्ट हो रहा है, वो बिल्डिंग में छुपे हुए हैं, तो उन्हें भी इसकी नज़र से देखा जा सकेगा, क्योंकि इसमें एक माइक्रो कैमरा फिट है और एक वॉइस रिकॉर्डर भी है, जिससे उनकी वॉइस का भी पता चल सकेगा। ओके, याद रखिएगा जी वाई के रेड्डी। और इन्हें विद्युत मोहन, इन्हें मिला है earth champions, champions of the earth award. Siddharth Varadarajan, इन्हें मिला है फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड। और पॉल जाचेरिया मलयालम साहित्यकार हैं, इन्हें मिला है जेसी डैनियल पुरस्कार। ओके, नेक्स्ट है ये माइक्रोकॉप्टर है, देख सकते हैं आप इसे, छोटा सा। हाल ही में सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस कब मनाया गया? तो राइट आंसर होगा सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस 14 जनवरी को मनाया जाता है। 9 जनवरी को मनाया गया प्रवासी भारतीय दिवस, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस, 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस। ओके, ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में शहरी स्थानीय सुधारों को लागू करने वाला तीसरा राज्य निम्न में से कौन सा बन गया है? तो राइट आंसर होगा तेलंगाना। पहला राज्य बना था कौन? आपका मध्य प्रदेश, दूसरा था आंध्र प्रदेश और तीसरा बन गया है तेलंगाना। तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। और इसके तहत इन सुधारों को लागू करने के बाद तेलंगाना को लगभग 2300 करोड़ रुपए अतिरिक्त लोन प्राप्त हो सकेगा। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट है तेलंगाना देख लेते हैं, राजधानी है इसकी हैदराबाद। यहाँ पर हैदराबाद का जो नेहरू जूलॉजिकल गार्डन है, इससे मिला है पहली बार आईएसओ सर्टिफिकेट। मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव, राज्यपाल तमिलिसाई सुंदरराजन। गठन हुआ था 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से अलग होकर। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वर्ष घोषित किया था 2020।
को। और रायतु वैदिक योजना किसानों के लिए प्रारंभ की थी तेलंगाना सरकार ने। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में फ्रांस के राष्ट्रपति सम्मान ऑर्डर नेशनल do merit से निम्न में से किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा रोहिणी गोडबोले। इन्होंने विज्ञान में महिलाओं की जो भागीदारी है उसे बढ़ाने के लिए और इसराइल तथा भारत, सॉरी, भारत तथा फ्रांस के संबंधों को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, इसलिए इन्हें फ्रांस की सरकार ने इस सम्मान से सम्मानित किया है। तो ये भी आप याद रखेंगे। एम वीर लक्ष्मी ये तमिलनाडु से हैं, देश की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर। संगीता श्रीवास्तव ये इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की पहली महिला क्या बनी है, कुलपति बनी है। और रतन टाटा इन्हें Indo Israel chamber of commerce के द्वारा life time achievement century award से सम्मानित किया गया था। तो ये भी आप याद रखिएगा। देश की पहली एयर टैक्सी सेवा निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई है? तो राइट आंसर होगा हरियाणा। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा हिसार से चंडीगढ़ के मध्य ये एयर टैक्सी सेवा प्रारंभ की गई है। ये हिसार से चंडीगढ़ का जो रास्ता है मात्र 40 मिनट में पूर्ण कर देगी। तो ये आप याद रखिएगा, पहली है एयर टैक्सी सेवा, इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है, भारतीय थल सेना दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर होगा 15 जनवरी को। 1 जनवरी को डीआरडीओ की स्थापना दिवस मनाया जाता है। तिरसठवां स्थापना दिवस मना रहा है डीआरडीओ 2021 में। 9 जनवरी प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया 2021 में और इसमें मुख्य अतिथि थे सूरीनाम के जो राष्ट्रपति हैं कौन? चंद्रिका प्रसाद संतोखी। ओके, 12 जनवरी को मनाया गया राष्ट्रीय युवा दिवस और 15 जनवरी को इंडियन आर्मी डे। हाल ही में भारतीय सेना के साथ मिलकर किसके द्वारा भारत की पहली स्वदेशी मशीन पिस्टल आसमी को विकसित किया गया है? तो भारत के साथ मिलकर डीआरडीओ ने विकसित की है देश की पहली स्वदेशी मशीन पिस्टल आसमी। ओके, याद रखिएगा डीआरडीओ। हाल ही में वित्त मंत्रालय ने के वित्त मंत्रालय के ये वह नहीं होगा, ये होगा व्यय विभाग। व्यय विभाग के द्वारा जारी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधारों को लागू करने वाला देश का आठवां राज्य कौन सा बन गया? तो राइट आंसर होगा केरल। ठीक है, देश का आठवां राज्य कौन सा बना है? केरल बन गया है। और पहला राज्य कौन सा बना था? तो पहला राज्य आंध्र प्रदेश बना था। ओके, तो याद रखिएगा आठवां राज्य केरल बना है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधारों को लागू करने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा कवि तिरुवल्लूर के सम्मान में तिरुवरूर दिवस को के रूप में मनाने की घोषणा की गई? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा तमिलनाडु। तमिल तमिल साहित्य के जो लेखक थे, ठीक है, कौन थे? तिरुवल्लूर। तमिल साहित्य को बढ़ावा देने के लिए तिरुवल्लूर को हमेशा याद किया जाता है और पंद्रह जनवरी को मनाई जाती है प्रतिवर्ष क्या? हैप्पी तिरुवल्लूर डे। तो ये भी आप याद रखेंगे।
हाल ही में नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार से निम्न में से किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर होगा रवि गायकवाड़ को सम्मानित किया गया। मानवतावादी कार्यों को बढ़ावा देने के लिए जो व्यक्ति महत्वपूर्ण कार्य करता है, महत्वपूर्ण योगदान देता है, उसे दिया जाता है नेल्सन मंडेला पुरस्कार। इन्हें दक्षिण अफ्रीका का गांधी कहा जाता है। 18 जुलाई को मनाया जाता है नेल्सन मंडेला डे, तो ये भी आप याद रखेंगे। सेला केनी, इन्हें मिला है 2021 का फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार डॉक्टर सेला केनी को। कैलाश सत्यार्थी, ये इन्हें मिला है 2014 में नोबेल का शांति पुरस्कार और अभी इनकी बुक आई थी कोविड नाइन्टीन सभ्यता एवं समाधान का संकट। ओके, माधव भंडारी, ये बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, इनकी बुक आई थी अयोध्या, उसे लॉन्च किया था देवेंद्र फडणवीस जो महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। हाल ही में सोफी डिवाइन ने महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट में 36 गेंदों में शतक बनाकर रिकॉर्ड बनाया। यह किस देश की खिलाड़ी हैं? तो सोफी डिवाइन खिलाड़ी हैं आपके न्यूजीलैंड की। ओके, इन्हें आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में अवर हिंदू राष्ट्र नामक पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? तो राइट आंसर होगा आर आकार पटेल के द्वारा लिखी गई है अवर हिंदू राष्ट्र। आर गिरधरन इनके द्वारा लिखी गई है right under our nose. Jairam Ramesh इनके द्वारा लिखी गई है लाइटिंग बुद्ध ऑफ एशिया। और श्री अय्यर के द्वारा who lust red who red who painted my lust red, तो ये भी आप याद रखेंगे। हाल ही में निम्न में से किस मंत्रालय ने लगातार दूसरी बार स्कॉच चैलेंज अवार्ड जीता है? तो राइट आंसर होगा जनजातीय मंत्रालय के द्वारा। कौन है मंत्री? अर्जुन मुंडा हैं, तो याद रखिएगा ये। नेक्स्ट है, हाल ही में देश की पहली स्वदेशी ड्राइवरलेस मेट्रो कार का उद्घाटन निम्न में से किसके द्वारा किया गया? तो राइट आंसर होगा राजनाथ सिंह के द्वारा। ठीक है, Bharat earth movers limited, Bharat earth movers limited के द्वारा इस ड्राइवरलेस मेट्रो कार का निर्माण किया गया था और इसको कहाँ से चलाया गया? बेंगलुरु से चलाया गया है। याद रखिएगा किसने किया उद्घाटन? तो राजनाथ सिंह ने। और ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन का उद्घाटन किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली की मेट्रो लाइन के मेजेंटा लाइन में। ओके, ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में सशस्त्र बल में से किसने 20 मिलियन डॉलर में स्विच ड्रोन की खरीदी के लिए एक निजी कंपनी के साथ समझौता किया है? तो राइट आंसर होगा भारतीय थल सेना ने, इंडियन आर्मी और जो एक स्टार्टअप कंपनी है मुंबई की, क्या नाम है उसका? आइडिया फोर्ज। आइडिया फोर्ज के मध्य ये समझौता हुआ है 20 मिलियन डॉलर का, तो ये आप याद रखिएगा। हाल ही में जारी deal room dot com report के अनुसार विश्व में सबसे तेजी से बढ़ते टेक्नोलॉजी सेंटर में कौन सा शहर टॉप पर रहा है? तो राइट आंसर होगा बेंगलुरु टॉप पर रहा है, दूसरे स्थान पर लंदन, तीसरे स्थान पर म्यूनिख, चौथे स्थान पर बर्लिन रहा है।
ये रहा कर्नाटक, कर्नाटक की कैपिटल है बेंगलुरु। मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा हैं और इन्होंने अभी क्या चलाई थी? कृषि संजीवनी वैन चलाई थी। राज्यपाल ने वजुभाई वाला कृषि संजीवनी वैन। कोच्चि मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन कहाँ से? केरल के कोच्चि से कर्नाटक के मंगलुरु के बीच चलाई गई थी। 450 किलोमीटर थी। गेल इंडिया ने इसका निर्माण किया था। पहली कोस्ट गार्ड अकेडमी ये कर्नाटक के मंगलुरु में स्थापित की जाएगी। अरुंधति योजना, मैत्री योजना कर्नाटक सरकार ने प्रारंभ की थी। फ्रूट पोर्टल लॉन्च किया था। इकतीसवां जिला बेल्लारी जिले से अलग होकर विजयनगर बना है कर्नाटक का। देश का पहला चंदन संग्रहालय मैसूर कर्नाटक में मिलेगा। आर्थिक स्पंदन ऋण वितरण योजना चलाई थी। देश की पहली इंटीग्रेटेड एयर सर्विस एंबुलेंस प्रारंभ की थी कर्नाटक सरकार ने। देश का पहला टॉय मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर कर्नाटक में स्थापित किया जाएगा। हुगली रेलवे स्टेशन सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म बनाया जा रहा है। कौन कितने हैं? चौदह सौ मीटर इसकी लंबाई है। इसका नाम क्या कर दिया गया है स्टेशन का? Shri Siddharoodha Swamiji railway station. Haveri railway station का नाम बदलकर स्वतंत्रता सेनानी महादेवप्पा मलेरा के नाम पर कर दिया गया है। Bandipur national park, Anshi national park, Bannerghatta national park, Nagarhole national park, ये नाम, ये सभी नेशनल पार्क आपको कहाँ मिलेंगे? कर्नाटक में। और केगा न्यूक्लियर पावर प्लांट भी आपको कर्नाटक में मिलेगा। हाल ही में निम्न में से किसे कनाडा के हिंदी राइटर गिल्ड द्वारा सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर होगा केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को सम्मानित किया गया है। ओके, इन्हें वायतन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था, याद रखिएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने स्वदेशी रूप से दुनिया की पहली बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित की है जिसे महिला और पुरुष दोनों के द्वारा उपयोग किया जा सकता है? ओके, तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा मेजर अनूप मिश्रा। मेजर अनूप मिश्रा के द्वारा इसे विकसित किया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। जी वाई के रेड्डी ये सेना के अधिकारी हैं और इन्होंने क्या किया है? माइक्रोकॉप्टर विकसित किया है। के पलानी, इन्हें मरणोपरांत वॉर गैलेंट्री अवार्ड 2021 से सम्मानित किया जाएगा बहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर। सुबोध कुमार जायसवाल ये क्या बने हैं? तो ये बन गए हैं आपके एनसीसी के अध्यक्ष। ओके, इन्हें भी आप याद रखेंगे। हाल ही में निम्न में से किसे थल सेना अध्यक्ष प्रशस्ति सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया? तो पहली बार भारतीय थल सेना अध्यक्ष प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किए गए हैं। रेल मील जो है रेलवे का एक भाग है, उसके अध्यक्ष सदस्य हैं अमरेश कुमार चौधरी। ओके, मुख्य नियंत्रक हैं और सेना को कोविड नाइन्टीन के दौरान सेना की जो ट्रेनों से आवाजाही हुई है उसको सुगम बनाने के लिए थल सेना अध्यक्ष के द्वारा इस प्रशस्ति पत्र से इन्हें सम्मानित किया गया है। तो ये भी आप याद रखेंगे। हाल ही में इक्यावनवें international film festival of India में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये सम्मानित किए जाएंगे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से इतावली निर्देशक हैं विटोरिया स्टोरोवा। ठीक है, याद रखिएगा इन्हें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा सक्षम अभियान का संबंध निम्न में से किस क्षेत्र से है? तो केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्रालय के द्वारा चलाया जा रहा यह सक्षम अभियान और इसका उद्देश्य है हरित और स्वच्छ ऊर्जा के प्रति लोगों में जागरूकता उत्पन्न करना। और कौन है इसके मंत्री? तो धर्मेंद्र प्रधान हैं, याद रखिएगा। हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा देखो अब भारत अभियान निम्न में से किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो केंद्रीय पर्यटन मंत्री हैं प्रहलाद सिंह पटेल, पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री हैं ये। इन्हीं के द्वारा भारत देखो भारत अभियान लॉन्च किया गया, जो पर्यटन है उसे बढ़ावा देने के लिए, याद रखिएगा। और इन्होंने ही जो संस्कृति मंत्रालय उसी ने घोषित किया है तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में। ओके, जी किशन रेड्डी ये केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं और इन्हें लद्दाख की भाषा संस्कृति के संरक्षण को बढ़ावा देने वाली समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। श्री यशोपद नाइक ये कौन थे? तो ये थे हमारे आपके उपभोक्ता मामलों के मंत्री, ठीक है। इनका हाल ही में एक्सीडेंट हो गया तो इनका जो पदभार है वो किसको दे दिया गया? किरण रिजिजू को दे दिया गया। नितिन गडकरी ये हैं हमारे केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री और एमएसएमई मंत्री। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार ने फिल्म सिटी स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की गई है हरियाणा सरकार के द्वारा, याद रखिएगा। इससे पहले उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा गौतम बुद्ध नगर में देश की सबसे बड़ी फिल्म सिटी स्थापित करने की घोषणा की गई थी। हाल ही में कलरव पक्षी महोत्सव निम्न में से किस राज्य में पहली बार मनाया गया? तो कलरव पक्षी महोत्सव पहली बार मनाया गया बिहार में। ओके, ये बिहार का पहला राजकीय राजकीय क्या था? पक्षी महोत्सव था, पहला था, इसलिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है। पक्षियों के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए और पर्यावरण के प्रति लोगों की जो भागीदारी है उसे बढ़ावा देने के लिए, पक्षियों के प्रति लोगों में सहानुभूति विकसित करने के लिए 15 से 17 जनवरी के मध्य जो बिहार के नागी नकटी पक्षी अभ्यारण्य है, कहाँ पर? बिहार के जमुई जिले में, ठीक है। जो नागी है और नागी पक्षी अभ्यारण्य और नकटी पक्षी अभ्यारण्य दोनों अलग-अलग हैं, लेकिन कुछ दूरी पर हैं, इसलिए दोनों को एक साथ ही बोला जाता है। तो ये अभ्यारण्य भी याद रखिएगा कहाँ है? बिहार के जमुई जिले में है। ये रहा मैप में बिहार। राजधानी है पटना, राज्यपाल है फागू चौहान, मुख्यमंत्री सातवीं बार बने नीतीश कुमार। जयप्रकाश नारायण एयरपोर्ट आपको कहाँ मिलेगा? बिहार में ही मिलेगा। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में United Nation Department of Economic and Social Affairs द्वारा जारी इंटरनेशनल माइग्रेशन रिपोर्ट 2020 के तहत अन्य देशों में सर्वाधिक प्रवासी किस देश के हैं? तो राइट आंसर होगा भारत। भारत के प्रवासी विश्व में कितने हैं? 18 मिलियन प्रवासी रहते हैं इस रिपोर्ट के अनुसार। दूसरे स्थान पर मैक्सिको है और मैक्सिको और रूस दोनों के ही बराबर हैं, मतलब 11 मिलियन हैं, और चाइना के हैं 8 मिलियन, और फिर लास्ट में आता है सीरिया, 3.7 मिलियन नागरिक क्या हैं? प्रवासी हैं। ओके, याद रखिएगा।
हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा मनरेगा योजना के तहत कार्य दिवसों की संख्या 100 से बढ़ाकर 150 दिन करने की घोषणा की गई? तो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के द्वारा ये घोषणा की गई त्रिवेंद्र सिंह रावत के द्वारा कि मनरेगा के तहत 100 दिन के रोजगार के स्थान पर राज्य देगा 150 दिन का रोजगार। ओके, मनरेगा योजना कब आई थी? 2006 में आई थी ये नरेगा के नाम से, और 2009 में इसका नाम, 2 अक्टूबर 2009 को इसका नाम क्या कर दिया गया था? मनरेगा कर दिया गया था। ओके, याद रखिएगा, महात्मा गांधी रो-, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना। हाल ही में निम्न में से किस राज्य में देश का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय स्थापित किया गया है? तो केरल के अलापुझा जिले में इस, अ, संग्रहालय का निर्माण किया गया है। ठीक है, याद रखिएगा, केरल का अलापुझा जिला। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रसिद्ध तमिल अभिनेता और तमिलनाडु के पूर्व मुख्यमंत्री एमजीआर की कौन सी जयंती मनाई गई? तो राइट आंसर होगा 104वीं जयंती मनाई गई। 1988 में इन्हें मिला था क्या? भारत रत्न। तो इन्हें आप याद रखेंगे, ये ए आई ए डी एम के के संस्थापक सदस्य हैं, जिसकी प्रमुख नेता थी जयललिता। ओके, नेक्स्ट है, हाल ही में उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो ये हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के महत्वपूर्ण, अ, गायक थे और इनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, हाल ही में सुरक्षा बल के जवानों के लिए सीआरपीएफ और डीआरडीओ ने किस नाम से एक बाइक एम्बुलेंस विकसित की है? तो राइट आंसर होगा ये विकसित की गई है रक्षिता नाम से। क्या नाम रखा गया है इसका? रक्षिता। तो जो आतंकवादी वाले क्षेत्र हैं या फिर नक्सली वाले एरिया हैं, वहाँ पर इन जवानों को इससे एम्बुलेंस सर्विस तो पहुँच नहीं सकती है फोर व्हीलर, तो इसकी वजह दो जो रहेगी टू व्हीलर, ये आसानी से सैनिक को यहाँ पर बिठाकर लाया जा सकेगा, जिससे क्या होगा, घायल सैनिकों को तुरंत मेडिकल हेल्प प्रोवाइड करने में मदद मिलेगी। याद रखिएगा सीआरपीएफ और डीआरडीओ ने विकसित की है रक्षिता बाइक एम्बुलेंस सर्विस। हाल ही में निम्न में से किस राज्य के राज्यपाल ने वन स्कूल वन आईएएस योजना प्रारंभ करने की घोषणा की है? तो राइट आंसर होगा केरल। केरल के राज्यपाल है मोहम्मद आरिफ खान। ठीक है, इन्होंने वन स्कूल वन आईएएस योजना प्रारंभ करने की घोषणा की और केरल में ro ro service, roll on roll off service प्रारंभ करने की भी घोषणा की है। याद रखिएगा। फ्रेंड्स, अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमें सभी Social Media प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए, जिससे आपको सभी लेक्चर्स की पीडीएफ फाइल प्राप्त हो सके। ओके, अपना पॉजिटिव सपोर्ट दिखाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए तो देखते हैं फटाफट पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन।
हिमाचल प्रदेश के सरकारी डेंटल हॉस्पिटल के डॉक्टर विनय भारद्वाज को पब्लिक हेल्थ डेंटिस्ट पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। Sanjay Kapoor all India chess federation के अध्यक्ष बने हैं। डॉक्टर सेला केनी को फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के द्वारा वैदिक पेंट को लॉन्च किया गया, जो गाय के गोबर से बना गंध रहित पेंट होगा। खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग की स्थापना 1956 में हुई थी। मुख्यालय आपको मुंबई में मिलेगा खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग का, और उसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं विनय के सक्सेना। ओके, फुटबॉल के इतिहास में संयुक्त सर्वोच्च goal, joint highest goal scorer कौन बने? क्रिस्टियानो रोनाल्डो बने हैं। ये किस देश से हैं? तो ये हैं पुर्तगाल से। ओके, इनके पहले किसने लगाया था? जोसेफ बिकान कर चुके हैं ये कारनामा। क्रिस्टियानो रोनाल्डो को प्लेयर ऑफ द सेंचुरी 2020 से सम्मानित किया गया है। 25 करोड़ इंस्टाग्राम फॉलोअर्स करने वाले पहले व्यक्ति क्रिस्टियानो रोनाल्डो बने। गोल्डन फुट अवार्ड 2020 से क्रिस्टियानो रोनाल्डो को सम्मानित किया गया है। मनोरंजन कर को हाल ही में केरल सरकार के द्वारा जनवरी से मार्च 2021 तक माफ कर दिया गया है। किसके ऊपर? जो थिएटर हैं केरल के, वहां पर। ओके, कोविड नाइन्टीन की वजह से इनकी आर्थिक हालत ठीक नहीं है, इसलिए ये माफ कर दिया गया और बिजली बिल में भी 50% की छूट दी गई है। हाल ही में ब्रेकआउट इकोनॉमी में भारत का पहला, भारत का स्थान कौन सा रहा? चौथा रहा है तथा शीर्ष पर रहा है चाइना। टफ्ट यूनिवर्सिटी और प्लेजर स्कूल ने मास्टर कार्ड के साथ मिलकर डिजिटल एवोल्यूशन स्कोर कार्ड का तीसरा संस्करण लॉन्च किया था और इसमें भारत रहा है चौथे स्थान पर। मतलब उभरती डिजिटल इकोनॉमी, मतलब भारत कितना डिजिटल होने की ओर बढ़ रहा है, तो उसमें चौथा स्थान है भारत का। एस्टोनिया के प्रधानमंत्री जूरी रतास भ्रष्टाचार के आरोपों के चलते अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। एस्टोनिया की कैपिटल क्या है? टैलिन है। करेंसी क्या है? यूरो है। इंटेल के नए सीईओ पैट गेसिंगर बने हैं। इंटेल के जो कब तक, कब बनेंगे? 15 फरवरी 2021 को अपना पदभार ग्रहण करेंगे। इंटेल का मुख्यालय आपको मिलेगा कैलिफोर्निया में। जापानी ब्रोकरेज नोमुरा ने वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर माइनस सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट रहने का अनुमान व्यक्त किया है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष पद से दुष्यंत दवे ने इस्तीफा दे दिया है। इंडोनेशिया में दुनिया की सबसे पुरानी ज्ञात गुफा चित्र पाई गई है, जिसमें जंगली सुअर का चित्र बनाए हैं, जो लगभग पैंतालीस हजार साल पुराना है। अठहत्तरवें गोल्डन ग्लोब समारोह के राजदूत के रूप में सेसिल और जैक्सन ली को चुना गया है। इसका आयोजन फरवरी 2021 में होगा। कानुमा त्यौहार तेलंगाना राज्य में मकर संक्रांति के तीसरे दिन मवेशी और कृषि उपकरणों की पूजा करके मनाया जाता है। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के पहले राष्ट्रपति बन गए जिनके खिलाफ एक कार्यकाल में दो बार महाभियोग पारित किया गया। यह अमेरिका के संविधान के 25वें आर्टिकल के तहत किया गया है। फिट्च रेटिंग एजेंसी के द्वारा भारत की जीडीपी वृद्धि दर 2020-21 के वित्तीय वर्ष में माइनस नाइन पॉइंट फोर परसेंट तथा दो हज़ार इक्कीस बाईस के वित्तीय वर्ष में प्लस का इलेवन परसेंट रहने का अनुमान व्यक्त किया गया है।
भारतीय एथलेटिक्स टीम के मध्य और लंबी दूरी के कोच बेलारूस के निकोलाई सनेसारेव को नियुक्त किया गया है। एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष एडिले सुमरीवाला हैं। उड़ीसा सरकार ने स्वच्छ बिंदु सागर पहल प्रारंभ की है। नेपाल के विदेश मंत्री प्रदीप कुमार गयवाली भारत की तीन दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर आए हैं। भारत की नई विदेश व्यापार नीति 1 अप्रैल 2021 से पाँच वर्षों के लिए लागू होगी। बहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह 2021 में बांग्लादेश की सैन्य टुकड़ी भी भाग लेगी। जापान की अंतरिक्ष एजेंसी जाक्सा ने घोषणा की है कि 2021 तक अपने नए प्रमुख रॉकेट एच थ्री को लॉन्च करेगी। परशुराम कुंड तीर्थ यात्रा अरुणाचल प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई है। कोविड 19 वैक्सीन टीकाकरण अभियान का पहला चरण 16 जनवरी 2021 को प्रारंभ हुआ। टीका लगवाने वाले पहले भारतीय स्वच्छता कार्यकर्ता मनीष कुमार बने। बायोकॉन समूह के अध्यक्ष किरण मजुमदार शाह को यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिलिंग 2021 के द्वारा उपाध्यक्ष चुना गया है। टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2021 में टॉप पर मॉस्को रहा है, मतलब सबसे खराब ट्रैफिक वाले शहरों में मॉस्को रूस की कैपिटल रहा, जबकि दूसरे स्थान पर मुंबई रहा है और तीसरे स्थान पर बोगोटा कोलंबिया का शहर है। छठे स्थान पर, तीसरे स्थान पर बोगोटा रहा है, छठे स्थान पर बेंगलुरु है, आठवें स्थान पर दिल्ली रहा है। इस इंडेक्स में सबसे खराब ट्रैफिक वाले शहरों को रखा जाता है। हाल ही में दूरसंचार उपकरण और सेवा निर्यात संवर्धन परिषद के अध्यक्ष के रूप में संदीप अग्रवाल को नियुक्त किया गया है। भारत के बहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2021 में मुख्य अतिथि कोई नहीं होगा। इससे पहले उन्नीस में कहब लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु होने पर और उन्नीस सौ बावन में तिरपन में कोई अतिथि नहीं थे। पहले गणतंत्र दिवस पर कौन थे? तो 1950 में इंडोनेशिया के राष्ट्रपति थे सुकर्णो मुख्य अतिथि बने थे। 2020 में इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे? ब्राजील के राष्ट्रपति जायरे बोल्सोनारो थे। डिजिटल इंडिया अवार्ड 2021 किसने जीता? बिहार ने जीता है। पूर्वोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज नालंदा के राजगीर जिले में बनाया गया है। जैस, जेफ बेजोस की कंपनी ब्लू ओरिजिन ने अपने न्यू शेपर्ड वाहन को सफलतापूर्वक लॉन्च किया। इसका उद्देश्य मानव को अंतरिक्ष में जल्द और सस्ती उड़ान प्रारंभ करने के लिए, ठीक है, लगभग दो लाख रुपए, दो लाख डॉलर में ये अंतरिक्ष में भेज सकेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। भारतीय खाद्य निगम की स्थापना 14 जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को हुई थी। हाल ही में एफसीआई ने अपना सत्तावनवां स्थापना दिवस मनाया। उपभोक्ता मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ठीक है, याद रखना। भारत और जापान के मध्य हाल ही में इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी समझौता किया गया। रविशंकर प्रसाद ने जापान के साथ मिलकर 5G technology पर यह समझौता किया है। शासन में पारदर्शिता श्रेणी में पंचायती राज्य मंत्रालय ने स्कॉच चैलेंजर अवार्ड, ये कैलेंडर हो गया, चैलेंजर अवार्ड 2021।
जीता है। यूसो योवेरी मुसेवेनी छठवीं बार युगांडा के राष्ट्रपति बने। युगांडा की कैपिटल क्या है? कंपाला है। ओके, याद रखिएगा। प्रधानमंत्री Narendra Modi statue of unity से कनेक्टिविटी देने के लिए आठ ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई, जो गुजरात के नर्मदा ज़िले के केवड़िया तक रेल कनेक्टिविटी बढ़ाएगा। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के वर्ष 2021 के लिए फिजी के राजदूत नजहत शमीम खान को राष्ट्र अध्यक्ष चुना गया है। ओके, फिजी की राजधानी क्या है? सूबा है। और करेंसी क्या है? Fijian dollar. पतंग उत्सव सक्रेन किस देश में मनाया जाता है? तो बांग्लादेश में। दुनिया का पहला हाइब्रिड एरोस्पेस और रक्षा प्रदर्शनी बेंगलुरु में आयोजित किया जाएगा। रक्षा मंत्रालय के द्वारा इस रक्षा प्रदर्शनी के लिए एरो इंडिया 2021 मोबाइल ऐप को भी लॉन्च किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना ये पॉइंट। नासा दुनिया के सबसे शक्तिशाली टेस्ट, ग्रीन टेस्ट सीरीज़ का आठवां और अंतिम अंतिम टेस्ट को क्या कहा है इन्होंने? हॉट फायर टेस्ट कर रहा है। इसका उद्देश्य मानव चंद्रयान मिशन को और मजबूती प्रदान करना। नासा के अंतरिक्ष मिशन स्पेस क्रू थ्री के कमांडर भारतीय मूल के राजाचारी को बनाया गया है। केयर रेटिंग एजेंसी ने भारतीय जीडीपी वृद्धि दर वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए माइनस सेवन पॉइंट एट परसेंट रहने का अनुमान व्यक्त किया है। केयर रेटिंग एजेंसी का मुख्यालय मुंबई में है। सीईओ है अजय महाजन। हाल ही में सूचीबद्ध बड़ी कंपनियों की श्रेणी में बीसवें ICSI institute of company secretary of India राष्ट्रीय पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ शासित कंपनी कौन सी चुनी गई है? आईटीसी चुनी गई है। नॉर्ड स्ट्रीम टू प्राकृतिक गैस पाइपलाइन रूस से यूरोप के देशों को जोड़ती है, जिसमें जर्मनी सहित यूरोपीय देशों को सस्ती दरों पर प्राकृतिक गैस प्राप्त होगी, जिसका अमेरिका विरोध कर रहा है। मीठी वर्दी न्यूक्लियर पावर प्लांट ये किस राज्य में मिलेगा? गुजरात में। गुजरात बड़ोदरा किस नदी के किनारे स्थित है? विश्वामित्र नदी। हाल ही में देश की पहली स्वदेशी रूप से डिज़ाइन और विकसित ड्राइवरलेस मेट्रो कार का उद्घाटन बेंगलुरु में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया, जिसका निर्माण भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड ने किया है। राज्य में पर्यटन और आतिथ्य में विविधता को उभारने के लिए eco retreats and glamping festival के दूसरे संस्करण का आयोजन ओडिशा में किया गया। संयुक्त इंडो फ्रेंच एयर अभ्यास 2020 जनवरी से राजस्थान के जोधपुर में आयोजित किया जाएगा। इस द्विपक्षीय अभ्यास का नाम एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट 2021 रखा गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना। शक्ति अभ्यास भारत और फ्रांस की आर्मी के मध्य होता है। वरुण अभ्यास भारत और फ्रांस की नेवी के मध्य होता है। गरुड़ अभ्यास भारत और फ्रांस की एक एयर एक्सरसाइज है। फ्रांस के साथ होने वाले महत्वपूर्ण अभ्यास हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन सिंह ने एम्स दिल्ली में एक burns and plastic surgery block को the father of plastic surgery के नाम समर्पित किया। कौन है father of plastic surgery? Sushruta Rishi हैं। NASSCOM the national association of software and service company ने कृषि के लिए नवीन कृत्रिम बुद्धिमत्ता आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी समाधान की पहचान करने के लिए तेलंगाना राज्य के साथ भागीदारी के लिए समझौता किया है। इतिहासकार रामचंद्र गुहा की पुस्तक क्या है? द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट है। तेलंगाना और गुजरात राज्य के मध्य पहली बार महिला उद्यमियों को समर्थन करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं we hub I hub Inc के माध्यम से। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा जनवरी third week current affairs. I hope आप लोगों को पसंद आएगा और पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Okay friends, thanks for watching and take care.